Hello guys, welcome to my channel technical mindset. चलिए देखते हैं कल मार्केट किस फंड मोमेंटम करेगी, किस स्टॉक में आप ट्रेड कर सकते हैं, इसके पीछे का रीजन क्या है। अगर मार्केट का ओपनिंग गैप अप हो तो क्या करे, गैप डाउन हो तो क्या करे, अगर मार्केट फ्लैट ओपन होती है तो किस साइड मोमेंटम करेगी, इन सारे टॉपिक पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। Let's see, हम लोगों ने फ्राइडे के सेशन में यहाँ पे एनालिसिस किया था कि अगर मार्केट फ्लैट ओपन होती है तो हम लोग इस स्विंग हाई को क्रॉस करते ही बाइंग कर सकते हैं, और अगर बहुत बड़ा gap up and gap down open हो तो हम लोग फर्स्ट फिफ्टीन मिनट कैंडल का वेट करेंगे, फिर उसके हाई को निकालेंगे तो बाई करेंगे, लो को निकालेंगे तो हम लोग सेल करेंगे। आप देख सकते हैं मार्केट यहाँ पर गैप डाउन ओपन हुआ, first first fifteen minute candle के लो को निकाला, यहाँ पर सेलिंग आई। सेकेंड हाफ में यहाँ पर बहुत ही शार्प सेलिंग आई है, यहाँ से मार्केट लगभग तीन सौ पॉइंट डाउनफॉल हुआ है, तीन सौ साढ़े तीन सौ पॉइंट। अभी मार्केट एक अच्छे लेवल पर क्लोजिंग हो चुकी है। कल मार्केट अगर फ्लैट ओपन होती है छत्तीस हज़ार दो सौ से लेकर के छत्तीस हज़ार के रेंज में, इस रेंज में ओपन होती है तो हम लोग मार्केट में सेलिंग के लिए प्लान कर सकते हैं। यहाँ से मार्केट फिर से रिवर्स नहीं करने वाला है, यहाँ से शार्प सेलिंग होगा और छत्तीस हज़ार के नीचे हम लोग फिर क्लोजिंग का वेट नहीं करेंगे, यहाँ पर क्रॉस करते ही हम लोग शॉर्ट कर सकते हैं। यहाँ से मार्केट डिप करेक्शन ले सकती है, तीन सौ चार सौ पॉइंट फ्लो में मूव कर सकती है। हम लोग यहाँ पर तीन सौ चार सौ पॉइंट टारगेट के लिए हम लोग यहाँ पर सेल सेल कर सकते हैं। मार्केट में जब तक हमें रिवर्सल का प्राइस एक्शन ना दिखे हम लोग होल्ड होल्ड कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से मार्केट फिर और वेट नहीं करने वाला है, शार्प फॉल हो सकती है। यहाँ से मार्केट में बहुत ही तेज़ी से सेलिंग आ सकती है। मार्केट में बाइंग हम लोग थोड़ा सा इग्नोर करेंगे, बाइंग तभी आएगी जब मार्केट छत्तीस हज़ार चार सौ साढ़े चार सौ पॉइंट के ऊपर, इस छत्तीस हज़ार चार सौ साढ़े चार सौ के ऊपर फिफ्टीन मिनट कैंडल क्लोजिंग देना स्टार्ट करेगी और यहाँ से प्राइस एक्शन बिल्डअप करेगी, तो ही यहाँ पर हम लोग बाइंग मार्केट में बाइंग आने का चांसेज है। तो मार्केट को इसके लिए गैप अप ओपनिंग होना पड़ेगा, फिर छत्तीस हज़ार चार सौ छत्तीस हज़ार पाँच सौ के लेवल के ऊपर क्लोजिंग देना पड़ेगा, तो यहाँ पर रिवर्सल आ सकती है, बाइंग आ सकती है। एटलीस्ट छत्तीस हज़ार नौ आठ सौ नौ सौ इस टारगेट तक मार्केट, इस पॉइंट तक मार्केट यहाँ से रिवर्स कर सकती है गैप अप ओपनिंग के बाद, अगर मार्केट छत्तीस हज़ार के छत्तीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर सस्टेन करना स्टार्ट करती है तो। I hope ये सारे पॉइंट आप लोग इजीली समझ रहे होंगे। बहुत बड़ा gap up and gap down open हो तो हम लोग फर्स्ट फिफ्टीन मिनट कैंडल का वेट करेंगे, then उसके हाई को निकालेंगे तो हम लोग बाई करेंगे और लो को निकालेंगे तो हम लोग सेल करेंगे। चलिए अभी हम लोग nifty को देख लेते हैं, nifty का क्या सेंटीमेंट है। सेम Banknifty के जैसा हम लोगों ने यहाँ पर एनालिसिस किया था कि अगर मार्केट फ्लैट ओपन होती है तो हम लोग इस स्विंग हाई को क्रॉस करते हैं यहाँ पर बाइंग कर सकते हैं। मार्केट बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन हो गया, सपोर्ट यहाँ पर सपोर्ट था, मार्केट ने इस प्लेस पर ओपन हुआ है, तो यहाँ से मार्केट थोड़ा सा रिवर्स लिया, फिर सेकंड हाफ में यहाँ पर सेलिंग आई है, अभी अच्छे लेवल पर क्लोजिंग दे चुकी है। कल अगर फ्लैट ओपन होती है सत्रह हज़ार दो सौ के नीचे ओपन होती है तो हम लोग सत्रह हज़ार एक सौ पचास के नीचे शॉर्ट कर सकते हैं। हमारा जो टारगेट होना चाहिए सत्रह हज़ार सोलह हज़ार नौ सौ, ये हमारे टारगेट पॉइंट होने चाहिए। मार्केट यहाँ से तेज़ी से मूव कर सकती है डाउन साइड में। अगर फ्लैट ओपन होती है तो यहाँ से मार्केट में हम लोग क्लोजिंग का वेट नहीं करेंगे, क्लोज करते ही हम लोग यहाँ पर शॉर्ट कर सकते हैं। बड़ा टारगेट हो सकती है दो सौ ढाई सौ पॉइंट nifty फॉल कर सकती है। बट इंपॉर्टेंट ये है कि मार्केट ओपन कहाँ पर हो रही है। अगर बहुत बड़ा गैप अप ओपनिंग हो जाती है सपोर्टेड सत्रह हज़ार तीन सौ के ऊपर, इधर कहीं पर गैप अप ओपनिंग हो जाती है तो फिर मार्केट में सेलिंग नहीं आएगा, मार्केट यहाँ से रिवर्स कर जाएगा। स्विंग के ऊपर जैसे ही क्लोजिंग देना स्टार्ट करती है फिफ्टीन मिनट कैंडल का, तो फिर मार्केट में यहाँ से रिवर्सल का चांस हो जाती है। बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन हो जाए सपोर्टेड सत्रह हज़ार के आसपास में इधर कहीं पे, तो फिर मार्केट में यहाँ पर फर्स्ट फिफ्टीन मिनट कैंडल किस तरह से बना रही है, फिर उसके बाद हाई को निकालेगी तो हम लोग यहाँ पर रिवर्सल का लिए प्लान कर सकते हैं। अगर रेड कैंडल बना रही है तो हम लोग फिर कंटिन्यूअस में सेलिंग के लिए यहाँ पर शॉर्ट कर सकते हैं। चलिए अभी हम लोग कुछ स्टॉक देख लेते हैं। पहला स्टॉक है यहाँ पर टेकेम। टेकेम बहुत ही बेहतरीन प्राइस सेक्शन यहाँ पर बिल्डअप कर चुका है सेल साइड के लिए। आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर शार्प सेलिंग आई है, फिर मार्केट ने यहाँ पर पॉज लिया। यहाँ से मार्केट और रिवर्स नहीं करने वाला। अगर इसे रिवर्स करना होता तो यहाँ पर first green candle pause candle बनाया, सेकेंड दिन ही इसको रिवर्स कर जाना चाहिए था। यहाँ पर होल्ड करिए, that means market में अभी वीकनेस है स्टॉक में। तो कल अगर फ्लैट ओपन होती है तो हम लोग यहाँ पर तेरह सौ के नीचे शॉर्ट कर सकते हैं, बारह सौ संतानवे को क्रॉस करते ही हम लोग यहाँ पर शॉर्ट कर सकते हैं। स्टॉप लॉस हमारा सात से आठ पॉइंट का होना चाहिए, target one eight two two मिल सकती है। नेक्स्ट स्टॉक है अदानी पोर्ट। अदानी पोर्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं अच्छे तरह से इसने हायर हाई फॉर्मेशन बनाया है। यहाँ पर लगातार यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड किया इस स्विंग को क्रॉस करते ही। इस रेंज में ज़्यादा बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करने के बाद अच्छे लेवल पे यहाँ पर क्लोजिंग दे चुकी है, स्विंग को क्रॉस कर चुका है। कल अगर ये फ्लैट ओपन होती है तो हम लोग यहाँ पर आठ सौ अस्सी इक्यासी को क्रॉस करते ही बाइंग कर सकते हैं। हमारा जो टारगेट होना चाहिए, हमारा स्टॉप लॉस छः पॉइंट का होना चाहिए, target one eight two two मिल सकती है। नेक्स्ट है आइसर मोटर। आप यहाँ पर देख सकते हैं बॉटम से रिकवरी आई है, यहाँ पर डब्लू पैटर्न बना करके ब्रेकआउट दिया है। अभी यहाँ पर पॉज कैंडल भी बना चुका है, इनसाइड कैंडल भी बना चुका है। कल अगर फ्लैट ओपन होती है तो हम लोग यहाँ पर छब्बीस सौ छत्तीस को क्रॉस करते ही बाइंग कर सकते हैं। सात से आठ रुपये का स्टॉप लॉस रहेगा, target one H two two मिल सकती है। नेक्स्ट है टाटा स्टील। यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग सेल के लिए रख सकते हैं। आप देख सकते हैं एक चैनल में ट्रेड कर रहा था, अभी चैनल को ब्रेकडाउन दे चुका है और डाउन साइड में जाकर के क्लोजिंग दे चुकी है। कल अगर फ्लैट ओपन होती है तो हम लोग यहाँ पर बारह सौ छिहत्तर सतहत्तर को क्रॉस करते ही शॉर्ट कर सकते हैं। स्टॉप लॉस छः पॉइंट का होगा, target one H two two मिल सकती है। I hope ये सारे पॉइंट आप लोग इजीली समझ रहे होंगे। So hit the like button and अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे एंड बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर दे ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और कोई भी एनालिसिस एंड लर्निंग का वीडियो मिस ना हो। Thanks for watching this video till end.